आई प्रेंड्स, वेलकॉम प्यर्से आप लोगों के लिए एक नए वीडियो के साथ में, जो की सामने में देख पार होगे, मारपन पटलर, 165 mm के अंदर में, 5 इंच का ब्लेट के, साथ में, ये लगने वारा मस्इन, जो की देख पारें के सामने में, तो चलो, जाला टाइम नहीं लेते हुए, सब को अंगर सकते हैं, और कैसा वाल है, और कैसा मसीन है, क्वार्टी भी देखते हैं, मसीन का, सबसे पहली कंपनी ओमेट, इसके बाद न्यूबी, एक्स्ट्रा पावर में दो मोडल भी जाएगा, यह एक्स्ट्रा पावर का, 4, 1, 7 है, 417, और यह है 1114 मोडल, यह ड्राइगन सीरिस के अंदर में आएगा, हाईवी ड्यूटी के, इसके बाद बाकी सब नॉर्मल है, चलो, खोलते हैं, और सबसका पावर वाट जानते हैं, यह है ओमेक्स का, इसके अंदर में आपको, देख और यह पत्चीस हमें, एक्सो पत्चीस हमें, फोले तो 5 इंच का बेट लग जाएगा, इसके क्वाइटी देखते हैं, और आज मैं सब का रेट भी बताते जाओंगा, इसके साथ में क्या का रेट पड़े गए, और मैंस का, यह देखो, ज्यादा स्रीनियम क्वाइटी नह में जाएगा, और इसमें आपको यह 70 डिग्री या तो 80 डिग्री यह जो है, फोल्डवल होता है, ऐसे काटते हैं जो न, इसमें आपको यह बेनिफिक निल जाएगा, मातरफ बाइस सुर रुपय का मुसी नहीं है, इसमें भी पूरा डिटेल दिया हुआ है, अब इसका आवाद खुना देता हुए, इसका आवाद कैसा है, और इसके सांच में आपको चाबी और स्पैनर बेड़ आएगा, यह चाबी दोफो, यह भामा जो आता है, मसीन चलाता हूँ, आपको आवाद खुनाता हूँ, इसका यह मसीन, इसना भी बुरा नहीं है, जितना प्राइ एकदम फाइन भी नहीं है, और इकदम ज्यादा लाओ आवाज भी नहीं है, और नॉर्माल मसीन 22 रुपय के अंदर में बजट में बहुत ही अच्छा है, ओमेप सा मात्र आइसो, और यह बहुत अच्छा बेनिफिट है, जिसको टेपर काटने का बहुत ही जोड़त होता है इनके लिए दोनों काम करने के लिए बहुत अच्छा मसीन है, नेफ पे जड़ते हैं, न्यू बेट, सामने देख पा रहोंगे, ग्रीन कलर के बॉक्स में, और इसके अंदर में क्या क्या डिटेलिंग दिया हूँ, इसको देखते हैं, यह है, इसका वाट 1680 वाट के अंदर में आएगा, 12,000 rpm चलेगा, 125 mm ब्लेट के साथ में, ठीक है, और इसका रेडिल भी बताता हूँ आपको, इसको अंदर करता हूँ है, अब बाद, और, यह ग्रीन कलर के साथ में आएगा, ग्रीन ब्लेट कलर के कॉंबनेस्यम के साथ, वाट इसका क्वाइटी अच्छा लग आएगा थिया, इसमें आपको यह मिलता है, हेन, फिंड़ उच्छा इन, यह मिलता जाएगा, तो अपको पकडळा गाहिए ती, यह ग्रीन बेडाना, वाट है, आपको यहा अच्र। आपको ग्रीन पर और यह अंहां के सा में पुरा डिटेलिंग दिया हुआ है 125 mm का ब्लेड लग जाएगा इसमें भी इसमें आपको वो सेपर नहीं मिलेगा मगर इसमें एक चीज वेरिफिट मिलेगा कि आपको जब टाइल से मार्बल काटेंगे तो यहां पर पाइप लगाने का ऑप्सन दिया हुआ है जो फोता सा जितना आपको फिनिसिंग कातना है जितना जबस हमें नेफ आप इसका आवाद सुनाता हूँ उसका रेड भी बता देता हूँ आपको चलू कराता हूँ आप उसके बाद रेड सुनाता हूँ प्रशंट भी जख्ता नी जए रहा है और आवाज एकदम पतली है ज्यादा उतसे तो बहुत ही इच्छा है आवाज एकदम पतली है क्योंकि यह आपको तीने जार के अंदर में आ जाएगा तीने जार उपे में यह आपको मिल जाएगा न्यू बेट का पांच इंच का मर्ब जाएगा इस पीज में करेंगा यह बारा का रापीयं का है तो जिसको नार्मा बहुत ही अच्छा मतीन है नार्मा चलाने डाला के लिए मार्बल का का टार टाइस का जो भी काटना है काच सकतेंगा ब्लेट चेंज करना होगा इसके बाद जने चलते हैं हम लोग एक्स्ट्रा पाउर में दो में जाएगा मोडार बता ही तो पहले बाले में रेट कलार का बॉक्स को रेट कलार का मसीन सामने देख पा रहे होंगे इसका डीटेल अप का यह सामने देख रहा होगा यह भी 1680W के अंदर में आएगा इसका मात्रा आर्पीम आठ जार दो साव है मात्रा आठ जार दो साव है आर्पीम जिसको ज्यादा रांडिंग नी चाहिए यह बहुत ही अच्छा मसीन है जिसको कम आर्पीम चाहिए वो उसके लिए बहुत ही अच्छा है यह 125 सेमन का यह भी मिल जाएगा इसको यह एंबॉक्स क और एक और इतना कार्बन में जाएगा और यह तो सब में मिल जाता है चाबी मशीन के अंदर चलते हैं अब यह मशीन हमारा अस्प्रापावर का रेट और बॉड़ी फिल्वर है इसको भी स्प्रेयर पार्ट में चाहिए हो वो भी जाएगे इस मशीनों कर इसमें भी आपको बेनिफिट मिल आएगा यह वाला इसमें डिग्री दिया हुआ है 45 डिग्री तक यह आपको बेंड हो सकता है जो भी है से हो जाता है यहां से पीजाओ टाइप करसे है इसमें भी जो बार में डिटेलिंग बता रहा हुआ इसमें इसका मॉडल एक्सवीटी 417 ठीक है इसका भी रेड बता रहता हूं आपको यह आपको मात्रा 32 रुपे पड़ जाएगा एक्स्ट्रा पावर का मार्वर कटर 417 मॉडल इसका आवास सुनाता हूं यह थोड़ा सा हाइवी है इसका पावर है कंपनी एक्स्ट्रा पावर है मगर हाइवी है थोड़ा एक बार प्रेज करने से ना फता चल जाता है इसके बाद हम लोग इसी में हैवी डूटी में चलते हैं इसके जितना भी डीटेल है यह दिया हुआ है राम से 220 वाट में चल जाता है यह थारा सो पचास वाट के अंदर में आएगा बाकी यह भी 1680 वाट के अंदर में दिखाया हूँ यह थारा सो पचास वाट के अंदर में आएगा इसका RPM आएगा 11500, यह आपका 125 mm, और इसका cutting depth है, गहराई काड़ सकता है, एक 40 mm तर, और blade आपका लगेगा 125, इसको भी आन बाक्स करता हूँ, यह हमार extra power dragon series, इसमें सबसे पहले तो आपको एक, यह carry bag में जाएगा extra power का, इसका मोडर मंबर है 11500, और साथ में आपको कार्बन, और चाबी, और पेंड में जाएगा extra power का, इसके बाद बाक्स को खोलता है, मसीन में चलता है, बहुत ही अच्छा पेकिंग है, यह हमारा इसके मार्ग कटर, प्रूरा प्लेक प्लेक फेक यहाँ, और हेट का तुगर, फेट का तुगर, इसका बेकिंग, इसके बाक्स का शेकर बाक्स क्ट्रूर, जो भी बोल सकते हैं, बहुत ब्रेट चेंज करो, और जो में काटना है काटो, इसमें आपको 45 डिग्री एंगल करने के लिए नहीं किया है यहाँ पर प्लेन है यहाँ पे जो अट्रेस्ट अब यह दिये होगा है इसमें आपको अपने जाएगा इसमें ठीक है अब चालू कर आतो हमें पर आवाद सुमें इसका हाई भी टूटी करें पाइप के तैसे बूम उतर रहे था मैं बहुत से ज्यादा पाउर्फूल मसीन है हैभी टूटी है एक्स्टा पाउर कर जो की 11,000 काउंसल रपीम में रूं कर रहा है पूरा आवास सुमें चालू करने के चाहिए और थोड़ा सा रूपने के टाइम थोड़ा सा बाइब्रेट कर रहा है फिट चलते टाइम नॉर्मल लग रहा है देखो चालू कर रहो थोड़ा यहायब प्सकी को भी चाहिए होगा ऐयमारा मार्बल कटर पास इंच के अंडर में आपको थोड़ अंधिय कोबी बाइबला और जो ए उस कंपनी के अंडर में किसी में चाहिए होगा तो हम फुडर आ ले सकते हैं और डारेक्टो पोलियर करा सकते हैं, किसी कोई चाहिए उता हमें कॉल कर सकते हैं, इसक्रिप्शन में हमारा नमबर में जायगा, जो कॉमेंट करेंगो तो हमें चलूर रिप्लाइ करेंगे, और नए वीडियो को देख रहेंगो तो प्लेज सस्क्राइब कर लिए, अब अब स अब से रिगलार नए नए वीडियो और नए नए मसीनों को रिव्डियो और इंबॉक्सिंग दिखाएंगे आपको, तो फिर से मिलते हैं नए वीडियो में प्लीज सस्क्राइब और लाइक करके जाए, फिर मिलते हैं नए वीडियो में थेंक्यों